दोस्तों आज हम mathematics में derivatives को जानेगे derivative को कहते हैं dy divided dx इसको जानने के लिए सबसे पहले increment को जानना होगा इंक्रिमेंट इंक्रिमेंट्स देखो increments या increment का मतलब ही होता है कि यदि किसी वेरीवल की value में कोई भी change होता है पहले से जितना ज्यादा होगा अचेंज तो उसको इंक्रिमेंट कहेंगे यदि वह x में increase हुआ है लिए तो x का इंक्रिमेंट को हम गाएंगे delta x यदि वो y में increase हुआ है तो उसको गई में delta y अब हम इसको define करेंगे इसको define definition इसको define करने के लिए बहुत simple सा है हम जानते हैं कि जो function x का है वो is equal to हो है वाई अगर हम दोनों तरफ डेल्टा शो करें तो यह जो चीज बराबर होगी X प्लस डेल्टा X Y is equal to Y plus डेल्टा Y अब this is a 1 और इस इस टू अब क्या होगा दो में से एक गठा देते हैं तो एफ एक्स है एक्स प्लस डेल्टा एक्स माइनस फंक्शन एक्स यह है इस इकल्ट हुआ डेल्टा Y प्लस Y माइनस Y यह कट गया अब हमारे पास आ गया यहां दिखता हूं जो बच गया फंक्शन एक्स प्लस डेल्टा एक्स माइनस फंक्शन एक्स यह प्रावर है डेल्टा Y अब दूनों तरफ बोज साइड बोज साइड डिवाइड डेल्टा एक्स ट हमने बोज साइड इसमें वे डेल्टा एक्स चाहिए और इसमेंवे डेल्टा एक्स vrij लिया अब जोलिमिंट अब सागु बोज साइड शोईंग बोजाय एंग बोज साइड स्वाइड अ विश्सालिंग लिमिट limit limit delta x is equal to 0 तो दोनों तरफ उन्हें limit show कह सि delta x is equal to 0 delta limit है इस तरफ delta x is equal to 0 तो इसकी value है limit of x 0 है delta y divided delta x यह है derivative y divided derivative x okay thank you very much